Good day to all of you. पिछली क्लास में आपने इंसर्ट मेन्यू के कुछ ऑप्शन के बारे में सीखा था। आज आप कुछ नया सीखेंगे, लेकिन उससे पहले पिछली क्लास का रिवीजन करेंगे। आइए पिछली क्लास का रिवीजन कर लेते हैं। क्या आप बता सकते हैं मैनुअल ब्रेक का उपयोग क्यों करते हैं? मैनुअल ब्रेक की मदद से अपनी सीट को अपने अनुसार रो एंड कॉलम में ब्रेक कर सकते हैं। क्या आप बता सकते हैं कि सेल्स का उपयोग क्यों करते हैं? सेल्स की मदद से आप अपने स्प्रेडशीट में आप सेल को इंसर्ट कर सकते हैं, मतलब कि आप सेल को ले सकते हैं। क्या आप बता सकते हैं सीट का उपयोग क्यों करते हैं? शीट ऑप्शन की मदद से आप बहुत सारी सीट्स को इंसर्ट कर सकते हैं। क्या आप बता सकते हैं सीट फ्रॉम फाइल का उपयोग क्यों करते हैं? सीट फ्रॉम फाइल की मदद से आप सेव की हुई फाइल से किसी भी सीट को इंसर्ट कर सकते हैं। क्या आप बता सकते हैं चार्ट ऑप्शन का उपयोग क्यों करते हैं? चार्ट ऑप्शन की मदद से आप अपनी सीट के डेटा को एक ग्राफिकल तरीके से देख सकते हैं। अब आप सभी अपने कंप्यूटर को ऑन करें और कैल्क की फाइल को ओपन करें। क्या आपने स्प्रेडशीट की फाइल अथवा कैल्क की फाइल को ओपन कर लिया है या नहीं? आइए अब जानते हैं आज की क्लास में आप क्या सीखेंगे। सबसे पहले आप एक टेबल बनाएंगे, उसके बाद आप फॉर्मेट मेन्यू के कुछ ऑप्शन जैसे कि cell, row, column, sheet, merge cell, page, print range, character, change case, auto format और कंडीशन फॉर्मेटिंग के बारे में सीखेंगे। उसके बाद आप पिछली क्लास के फॉर्मूला का रिवीजन करेंगे, जैसे कि if, and, और, काउंट, काउंट ब्लैंक। अब आप एक नई टेबल बनाएं अथवा सेव की हुई फाइल को ओपन करें। अब आप फॉर्मेट के सेल ऑप्शन के बारे में सीखेंगे। सेल ऑप्शन के नंबर ऑप्शन की मदद से आप सेल का फॉर्मेट बदल सकते हैं। आइए अब वीडियो की मदद से सेल के नंबर ऑप्शन का उपयोग करना सीखें। आइए वीडियो की मदद से सेल ऑप्शन का उपयोग करना सीखें।
जैसे कि आप जानते हैं, सेल ऑप्शन की मदद से उसकी फॉर्मेटिंग को हम चेंज कर सकते हैं, उसके अंदर हम नंबर को, स्टाइल को हम चेंज कर सकते हैं। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, हमने एक सेल को सेलेक्ट किया, फिर हमने अपने पॉइंटर को फॉर्मेट मेन्यू पे लेके गए, वहाँ पे सेल पे क्लिक कर दिया। क्योंकि हमें इस नंबर के फॉर्मेट को चेंज करना है। यहाँ पे नंबर पे हम क्लिक करेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बाय डिफ़ॉल्ट पहले से क्लिक है। यहाँ पे कैटेगरी है और कैटेगरी के अंदर अलग-अलग ऑप्शन दिए हुए हैं, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। यहाँ पे अलग-अलग टाइप के ऑप्शंस दे रखे हैं, all, defined, number, percent, currency, date, time, scientific, ये अलग-अलग के टाइप हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे परसेंट पे क्लिक किया तो आप देख सकते हैं जो हंड्रेड लिखा हुआ था यहाँ पे उसको परसेंटेज में दिखा दिया। उसी प्रकार से मैं फिर से फॉर्मेट में क्लिक करूंगा, सेल ऑप्शन को सेलेक्ट करूंगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। अब मैं करेंसी पे सेलेक्ट करूंगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अलग-अलग प्रकार के करेंसी का ऑप्शन यहाँ पर आ गए हैं। जब मैं यहाँ पे ड्रॉप डाउन बटन पे क्लिक करूंगा तो अलग-अलग कंट्री के यहाँ पे करेंसी को यहाँ पे शो कर रहा है। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट कंट्री हैं और उसकी करेंसी यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। आप चाहें तो इनमें से किसी भी एक को सेलेक्ट कर सकते हैं जिसको आप अपने सेल पे लगाना चाहते हैं। किसी भी एक देश की करेंसी को सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे हम एक किसी भी करेंसी को सेलेक्ट करेंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। यहाँ पे बहुत सारे करेंसी दिए हुए हैं। हमने यहाँ पे एक करेंसी को सिलेक्ट किया, ओके पे क्लिक किया तो आप यहाँ पे देख सकते हैं हमने यूरो को सिलेक्ट किया तो जो सेल पे था वो यहाँ पे यूरो का सिंबल आ गया। इसी प्रकार से आप डेट, टाइम, कोई फंक्शन लगाना चाहते हैं तो आप उनको सेलेक्ट करके लगा सकते हैं। यहाँ पे मैंने डेट को सेलेक्ट किया, फिर ओके पे यहाँ पर आप देख सकते हैं डेट के बहुत अलग-अलग फॉर्मेट दिए हुए हैं। किसी भी एक फॉर्मेट को आप सेलेक्ट कर सकते हैं जिसे आप लगाना चाहते हैं। यहाँ पे हमने एक फॉर्मेट को सेलेक्ट किया, फिर ओके पे क्लिक कर दिया तो आप देख सकते हैं जिस फॉर्मेट को हमने सेलेक्ट किया था वहाँ पे उसी फॉर्मेट में डेट आ गया।
फिर से फॉर्मेट पे क्लिक करें, सेल पे क्लिक करें, कैटेगरी में जाके अगर आप टाइप टाइम को इंसर्ट करना चाहते हैं तो टाइम को सेलेक्ट कर लें और ओके पे क्लिक कर दें। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है तो वहाँ पे टाइम आ जाएगा। अगर आप फिर से उसके फॉर्मेट को चेंज करना चाहते हैं, फॉर्मेट पे क्लिक करें, सेल पे क्लिक करें। अगर उसके आपको फॉन्ट के कलर जैसे कि उसके font writing, bold, italic, underline या उसके साइज को बढ़ाना चाहते हैं तो आप यहाँ से बढ़ा सकते हैं। अगर उसके कलर को चेंज करना चाहते हैं तो आप उसके कलर को भी चेंज कर सकते हैं। अगर उसके अलाइनमेंट को चेंज करना चाहते हैं तो आप यहाँ से अलाइनमेंट को भी चेंज कर सकते हैं। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है, यहाँ पे कुछ अलाइनमेंट्स दिए हुए हैं। अलाइनमेंट पे क्लिक करके हम उसके अलाइनमेंट को भी चेंज कर सकते हैं। अगर आप उसके बॉर्डर को, अगर आप उस सेल में बॉर्डर लगाना चाहते हैं तो यहाँ पे बॉर्डर को सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पे अलग-अलग प्रकार के ऑप्शन दिए हुए हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। ये शैडो स्टाइल है, अगर आप पे शैडो लगाना चाहते हैं तो आप यहाँ से शैडो भी लगा सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। ये बॉर्डर है, अगर आप सेल पे बॉर्डर लगाना चाहते हैं तो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे नो बॉर्डर, ऑल बॉर्डर उनके प्रकार दिए हुए हैं। फिर ओके के बटन पे क्लिक कर दें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। जैसे ओके के बटन पे क्लिक करेंगे आपके सेल पे बॉर्डर और साथ में शैडो भी आ जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। फिर से फॉर्मेट मेन्यू पे क्लिक करें। अगर उसके बैकग्राउंड कलर को चेंज करना है, सेल का बैकग्राउंड कलर आप चेंज करना चाहते हैं तो बैकग्राउंड पे क्लिक करें। वहाँ पे बहुत सारे कलर के ऑप्शन आ जाएंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहे हैं। किसी भी एक कलर को सिलेक्ट करें और ओके पे क्लिक कर दें। जैसे ही ओके पे क्लिक करेंगे उसके अंदर बैकग्राउंड कलर आ जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहे हैं। तो इस प्रकार से आप सेल का उपयोग कर सकते हैं। आइए अब फॉर्मेट मेन्यू के रो ऑप्शन के बारे में सीखते हैं। फॉर्मेट के रो ऑप्शन की मदद से आप किसी भी रो को हाइड कर सकते हैं अथवा आप उसे शो कर सकते हैं और उसके साइज को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। आइए अब वीडियो की मदद से रो ऑप्शन के बारे में सीखें।
आइए वीडियो की मदद से फॉर्मेट मेन्यू के रो ऑप्शन के बारे में सीखें। रो ऑप्शन की मदद से आप रो के साइज को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। सबसे पहले उस रो को सेलेक्ट करें जिसकी साइज को कम या ज़्यादा करना चाहते हैं, फिर फॉर्मेट मेन्यू पे क्लिक करें, फिर रो को सेलेक्ट कर लें। रो को सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर हाइट देख सकते हैं। इसके हाइट को अगर कम या ज़्यादा करना चाहते हैं तो पहले हाइट पे क्लिक करें। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं हाइट ऑप्शन पे इसके कुछ नंबर्स दिए हैं, उसके नंबर्स को आप यहाँ से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। हमने इसके साइज को, हमने इसके नंबर को कुछ बढ़ाया, फिर ओके पे क्लिक कर दिया। तो आप देख सकते हैं जो रो का साइज है, जो उसकी हाइट है, यहाँ से ज़्यादा हो गया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। फिर से दूसरे रो को सेलेक्ट करें, फॉर्मेट मेन्यू पे क्लिक करें, रो पे क्लिक करें। अगला ऑप्शन ऑप्टिमल हाइट का है, यहाँ से भी आप उसके साइज को बढ़ा सकते हैं या उसके साइज को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। जब आप इसके साइज को यहाँ से कम या ज़्यादा करेंगे तो उसका साइज उससे डबल होएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। हमने यहाँ पे 1.6 किया साइज, फिर ओके पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं जो इसका साइज है वो पहले से ज़्यादा हो गया, काफ़ी ज़्यादा हो गया। तो इस प्रकार से आप उसके साइज को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आप नॉर्मल करना चाहते हैं, हमने ऑप्टिमल हाइट पे क्लिक किया और यहाँ से डिफ़ॉल्ट वैल्यू को सेलेक्ट कर लिया। जैसे ही डिफ़ॉल्ट वैल्यू को सेलेक्ट करेंगे, ओके पे क्लिक कर दें, वो पहले जैसे हो जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। फिर से पहले वाले रो को सिलेक्ट कर लें, उसे भी अगर आप पहले जैसे करना चाहते हैं उसे सेलेक्ट करें, रो को सेलेक्ट करें, फिर हाइट को सेलेक्ट कर लें, क्योंकि हमने यहाँ पे हाइट से उसके साइज को, उसके हाइट को बढ़ाया था। फिर से डिफ़ॉल्ट वैल्यू को सिलेक्ट करें और ओके पे क्लिक कर दें। तो आप देख सकते हैं जो रो का साइज है, जो हाइट है, वो पहले जैसे हो गया। फिर से फॉर्मेट मेन्यू पे क्लिक करें, रो पे क्लिक करें। यहाँ पर आप देख सकते हैं हाइड का ऑप्शन है तीसरे नंबर पे। हाइड से आप उस रो को हाइड कर सकते हैं। जैसे ही हाइड पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं जो पहला रो था, ए वाला रो, वो हाइड हो गया, यहाँ पे अभी नहीं है। तो इस प्रकार से हाइड की मदद से किसी भी रो को आप हाइड कर सकते हैं। अगर उसे फिर से लाना चाहते हैं तो फॉर्मेट मेन्यू पे क्लिक करें, फिर रो को सेलेक्ट करें और शो पे क्लिक कर दें। जैसे ही शो पे क्लिक करेंगे वो रो फिर से आ जाएगा, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। तो इस प्रकार से आप रो की मदद से उसके साइज, उसके हाइट को बढ़ा सकते हैं, उसे हाइड कर सकते हैं और शो कर सकते हैं। अब आप फॉर्मेट मेन्यू के कॉलम ऑप्शन के बारे में सीखेंगे। फॉर्मेट के कॉलम ऑप्शन की मदद से आप अपने कॉलम के साइज को कम अथवा ज़्यादा कर सकते हैं और आप किसी कॉलम को शो और हाइड भी कर सकते हैं। आइए अब वीडियो की मदद से फॉर्मेट मेन्यू के कॉलम ऑप्शन का उपयोग करना सीखें। आइए वीडियो की मदद से कॉलम ऑप्शन का उपयोग करना सीखें। सबसे पहले फॉर्मेट मेन्यू पे क्लिक करें, कॉलम पे क्लिक करें, ऑप्शन आ जाएगा जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे। फिर यहाँ पे अलग अलग ऑप्शन दे रखा है, विड्थ, ऑप्टिमल विड्थ, हाइट और शो। विड्थ को सेलेक्ट करें तो यहाँ पे विड्थ के साइज को कम ज़्यादा करने का ऑप्शन आ जाएगा। अगर आप उसके साइज को ज़्यादा करना चाहते हैं तो यहाँ से आप उसके साइज को बढ़ा दें, फिर ओके पे क्लिक कर दें। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जो कॉलम की साइज है वो थोड़ी सी यहाँ पे बढ़ गई, उसकी विड्थ यहाँ पे ज़्यादा हो गई है। अगर इसकी विड्थ को पहले जैसे करना चाहते हैं तो फिर से इसे सेलेक्ट करें, फॉर्मेट मेन्यू पे जाएं, अपने पॉइंटर को कॉलम पे लेके आए, विड्थ पे क्लिक कर दें। अब यहाँ पे एक ऑप्शन देख सकते हैं डिफ़ॉल्ट वैल्यू। जब डिफ़ॉल्ट वैल्यू पे क्लिक करेंगे फिर ओके पे क्लिक करेंगे तो वो पहले जैसे आ जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। फिर से फॉर्मेट मेन्यू पे क्लिक करें, अपने पॉइंटर को कॉलम पे लेके आए, वहां पे क्लिक कर दें। अब अगला ऑप्शन ऑप्टिमल, ऑप्टिमल विड्थ का आता है। ऑप्टिमल विड्थ से भी आप इसके विड्थ को ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पे अगर थोड़ी सी भी वैल्यू को बढ़ाएंगे तो जो वैल्यू बढ़ाएंगे वो ज़्यादा होएगा। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है, हम इसकी वैल्यू को बढ़ा रहे हैं। हमने जीरो से स्टार्ट किया था, इसीलिए इसकी वैल्यू अभी कम, इस जो इसकी विड्थ है कम बढ़ी है। अगर इसके विड्थ को ज़्यादा बढ़ाना चाहते हैं तो फिर से कॉलम पे क्लिक करें, ऑप्टिमल विड्थ को सेलेक्ट करें, यहाँ पे बॉक्स आ जाएगा। अब आप देख सकते हैं हमने इसके साइज को, इसके विड्थ को बढ़ा के हमने यहाँ पे थ्री कर दिया है। जैसे ओके पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं जो कॉलम है, इस कॉलम की विड्थ ज़्यादा हो गई है, बढ़ गई है, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। अगर इसको आप पहले जैसे नॉर्मल करना चाहते हैं तो फिर से फॉर्मेट मेन्यू पे क्लिक करें, ऑप्टिमल विड्थ को सिलेक्ट करें और डिफ़ॉल्ट वैल्यू को सिलेक्ट कर लें। जैसे ही डिफ़ॉल्ट वैल्यू को सिलेक्ट करेंगे, ओके के बटन पे क्लिक करेंगे, जो ये सेल था यहाँ पर आप देख सकते हैं पहले जैसा भी नहीं हुआ, ये काफ़ी जो इसका सेल है, जो इसकी विड्थ है कॉलम की, वो काफ़ी कम है। इसको पहले जैसे करने के लिए फिर से हम फॉर्मेट में क्लिक करेंगे, कॉलम को सिलेक्ट करेंगे और विड्थ को सिलेक्ट कर लिया। विड्थ को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे डिफ़ॉल्ट वैल्यू है, डिफ़ॉल्ट वैल्यू को क्लिक करेंगे, वो पहले जैसे आ जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। अगर आप इस कॉलम को हाइड करना चाहते हैं, छुपाना चाहते हैं, तो उसके लिए फॉर्मेट मेन्यू पे क्लिक करें, कॉलम ऑप्शन को सिलेक्ट करें। यहाँ पर आप देख सकते हैं हाइड का ऑप्शन है, हाइड पे क्लिक कर दें। जैसे ही हाइड पे क्लिक करेंगे, जो कॉलम थी, जो कॉलम हमने सेलेक्ट की थी, यहाँ पे हाइड हो जाएगा, जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं। यहाँ पे बी कॉलम से स्टार्ट हो रहा है, बी सी डी, लेकिन यहाँ पे ए कॉलम नहीं है, वो हाइड हो गया है। अगर उसे आप फिर से लाना चाहते हैं, फॉर्मेट मेन्यू पे क्लिक करें, कॉलम ऑप्शन को सेलेक्ट करें और शो पे क्लिक कर दें। आप देख सकते हैं यहाँ पे फिर से कॉलम आ गया। तो इस प्रकार से आप कॉलम की मदद से कॉलम की विड्थ को कम ज़्यादा, उसे हाइड और उसे शो कर सकते हैं। इस प्रकार से कॉलम का उपयोग कर सकते हैं। अब फॉर्मेट मेन्यू का अगला ऑप्शन सीट का आता है। फॉर्मेट मेन्यू के सीट ऑप्शन की मदद से आप अपनी सीट को हाइड और सीट को और सीट का नाम भी बदल सकते हैं। आइए अब वीडियो की मदद से सीट ऑप्शन के बारे में सीखते हैं। आइए वीडियो की मदद से सीट के बारे में सीखें। सबसे पहले अपने पॉइंटर को फॉर्मेट मेन्यू पे लेके जाएं, वहाँ पे क्लिक करें, एक बॉक्स आ जाएगा। फिर सीट को सिलेक्ट करें। यहाँ पे आप देख सकते हैं पहला ऑप्शन रीनेम का है। रीनेम की मदद से आप अपने सीट का नाम चेंज कर सकते हैं, उसको कोई से भी नाम दे सकते हैं, उसको रीनेम कर सकते हैं। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है, यहाँ पे नेम लिखा है, हमने इसको हटा के सीट वन को हटा के हमने यहाँ पे Computer Shiksha लिख दिया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। फिर ओके के बटन पे क्लिक कर दें नाम देने के बाद, कोई से भी नाम लिखने के बाद। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जो पहले सीट वन लिखा हुआ था वो चेंज हो गया, उसका नाम यहाँ पे चेंज हो गया। यहाँ पे अब Computer Shiksha लिखा हुआ है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। फिर से फॉर्मेट मेन्यू पे क्लिक करें, एक बॉक्स आएगा, फिर शीट ऑप्शन को सिलेक्ट कर लें। अगला ऑप्शन हाइड का है, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। अगर हाइड को सिलेक्ट करेंगे, जो आपके करंट सीट है जिस पे आप काम कर रहे हैं वो सीट हाइड हो जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। अभी यहाँ पे जो Computer Shiksha था वो यहाँ पे हाइड हो गया। यहाँ पे सिर्फ अब दो सीट बचे हैं, सीट टू और सीट थ्री। अगर उसे आप फिर से लाना चाहते हैं तो फॉर्मेट मेन्यू पे क्लिक करें। क्लिक करने के बाद एक बॉक्स आएगा, फिर सीट पे क्लिक कर दें। यहाँ पर आप देख सकते हैं शो को ऑप्शन है, शो के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो हिडन सीट है वो हिडन सीट का यहाँ पे नाम आ जाएगा। हमारे सीट का नाम Computer Shiksha था, उसको सेलेक्ट करें, फिर ओके पे क्लिक कर दें। जैसे ही ओके पे क्लिक करेंगे जो सीट है वो फिर से आ जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है Computer Shiksha जो सीट का नाम है वो यहाँ पे आ गया। अगर इसके टैब को कलर चेंज करना है, इसके टैब को कलर देना चाहते हैं, जैसे कि अभी आप देख सकते हैं हमने फॉर्मेट मेन्यू पे क्लिक किया, सीट पे क्लिक किया। अगला ऑप्शन टैब कलर का है। जब टैब कलर पे क्लिक करेंगे बहुत सारे कलर बॉक्स आ, बहुत सारे कलर आ जाएंगे। एक बॉक्स है जिसके अंदर बहुत सारे कलर दिए हुए हैं। इनमें से आप किसी भी एक कलर को सिलेक्ट कर लें। सिलेक्ट करने के बाद ओके के बटन पे क्लिक कर दें तो आप देख सकते हैं जो Computer Shiksha जो सीट वन था उसका टैब का कलर चेंज हो गया, उसके नीचे एक रेड कलर की लाइन आ गई। इस प्रकार से आप शीट की मदद से शीट का नाम, उसे शो करना, हाइड करना, टैब के कलर को चेंज करना सीख सकते हैं। आइए अब मर्ज सेल के बारे में सीखते हैं। क्या आप बता सकते हैं कि मर्ज सेल का उपयोग क्यों करते हैं? मर्ज सेल की मदद से आप एक से ज़्यादा सेल को एक सेल में बदल सकते हैं। आइए वीडियो की मदद से मर्ज सेल ऑप्शन का उपयोग करना सीखें। आइए वीडियो की मदद से मर्ज सेल के बारे में सीखें। मर्ज सेल की मदद से आप दो या उससे अधिक सेल को एक सेल में कर सकते हैं, उसे मर्ज कर सकते हैं। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, हम यहाँ पे दो अलग-अलग सेल में कुछ टाइप करेंगे और फिर उसको एक सेल में मर्ज कर देंगे, उसे एक सेल में जोड़ देंगे। जैसे आप देख सकते हैं हमने सेल एक में हमने ए टाइप किया, दूसरे सेल में हमने बी टाइप किया।
तो आप देख सकते हैं फॉर्मेट मेन्यू पे हम क्लिक करेंगे। फॉर्मेट मेन्यू पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो अभी आप देख सकते हैं जो मर्ज सेल का ऑप्शन है वो हाईलाइट नहीं हो रहा। ये हाईलाइट तभी होगा जब आप दो या उससे अधिक सेल को सेलेक्ट करेंगे। जब तक आप सेल को सेलेक्ट नहीं करेंगे तब तक वो मर्ज सेल का ऑप्शन हाईलाइट नहीं होगा। अब हमने यहाँ पे दो सेल को सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद फॉर्मेट मेन्यू पे क्लिक करेंगे तभी आप देख सकते हैं यहाँ पे मर्ज सेल का ऑप्शन हाईलाइट हो रहा है। हाईलाइट होने के बाद उस पर क्लिक कर दें और फिर यस पे क्लिक कर दें। जैसे ही यस पे क्लिक करेंगे वो सेल मर्ज हो जाएगा। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, अब दोनों सेल एक सेल में कन्वर्ट हो गया, एक सेल में आ गया। फिर से फॉर्मेट मेन्यू पे क्लिक करें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। फॉर्मेट मेन्यू पे क्लिक करेंगे, मर्ज सेल पे क्लिक कर देंगे, वो सेल फिर से आ जाएगा, लेकिन जो वैल्यू है वो नहीं आएगा, वो पहले के अंदर ही मर्ज हो जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। हमने यहाँ पे फिर से एक अलग से लेटर टाइप किया, सी टाइप किया हमने यहाँ पे। फिर दोनों सेल को हमने यहाँ पे सिलेक्ट किया, फॉर्मेट मेन्यू पे क्लिक करेंगे और मर्ज सेल पे क्लिक कर देंगे। मर्ज सेल पे क्लिक करने के बाद इस बार हम नो पे क्लिक करेंगे। जैसे ही नो पे क्लिक करेंगे वो सेल हाइड हो जाएगा, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। जो हमने सी टाइप किया था वो यहाँ से हाइड हो गया है। अगर इसको आप फिर से लाना चाहते हैं, फॉर्मेट पे क्लिक करें और मर्ज सेल पे क्लिक कर दें, वो फिर से वापस आ जाएगा। अब सी को भी आप मर्ज करना चाहते हैं, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। अब हम तीनों को ए बी सी एक साथ चाहते हैं लिखना, मतलब कि दोनों सेल को एक साथ मर्ज करना चाहते हैं, तो उन दोनों को पहले सेलेक्ट कर लें, फिर मर्ज सेल को पे क्लिक करें और यस पे क्लिक कर दें। तो आप देख सकते हैं ए बी सी ये तीनों एक सेल के अंदर आ गया। तो इस प्रकार से आप मर्ज सेल का उपयोग कर सकते हैं। अगला ऑप्शन पेज का है। आइए पेज के बारे में सीखना शुरू करते हैं। पेज ऑप्शन की मदद से आप अपने डॉक्यूमेंट में बहुत से कार्य कर सकते हैं, जैसे कि पेज का type, border, header and footer के बारे में भी सीखेंगे। आइए अब वीडियो की मदद से इन सभी ऑप्शन का उपयोग करना सीखें।
आइए वीडियो की मदद से पेज ऑप्शन के बारे में सीखें। पेज ऑप्शन पे सबसे पहले फॉर्मेट मेन्यू पे क्लिक करें, उसके बाद पेज ऑप्शन को सेलेक्ट कर लें। जैसे ही पेज ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे एक बॉक्स आ जाएगा, फिर पेज पे क्लिक करें। यहाँ पर आप देख सकते हैं पेपर फॉर्मेट। अगर आपको पेज का फॉर्मेट चेंज करना है, पेपर के फॉर्मेट को चेंज करना है तो आप यहाँ से कर सकते हैं। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है, यहाँ पे अलग-अलग टाइप के फॉर्मेट दिए हुए हैं, A six, A five, A four, sheet, letter, ये अलग-अलग प्रकार के पेपर के फॉर्मेट हैं। अगर आपको पेपर का फॉर्मेट चेंज करना है तो पहले इसको सेलेक्ट करें, फिर ओके के बटन पे क्लिक कर दें। तो अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे कोई चेंजेस दिखाई नहीं दे रहा है। इसको देखने के लिए आपको पेज प्रीव्यू करना होगा। फाइल पे क्लिक करें और फिर पेज प्रीव्यू ऑप्शन को सिलेक्ट कर लें। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जो पेपर का फॉर्मेट है वो अब चेंज हो गया है। फिर से क्लोज प्रीव्यू पे क्लिक करें। वापस आने के लिए हमने यहाँ पे क्लोज प्रीव्यू पे क्लिक किया। फिर से हम फॉर्मेट मेन्यू पे क्लिक करेंगे, पेज को ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे, फिर से इसके फॉर्मेट को हम चेंज करेंगे। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, कोई भी एक फॉर्मेट को सिलेक्ट कर लें। हमने एक एनवेलप फॉर्मेट को सिलेक्ट किया और ओके पे क्लिक कर दिया। फिर से हम पेज प्रीव्यू करेंगे इसके फॉर्मेट को चेंजेस को देखने के लिए। फाइल पे क्लिक किया और पेज प्रीव्यू को सिलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, आप देख सकते हैं जो उसका फॉर्मेट है वो चेंज हो गया। इसका साइज आप पहले से देख सकते हैं कम हो गया है। फिर से क्लोज प्रीव्यू करें, फॉर्मेट मेन्यू पे क्लिक करें और पेज के ऑप्शन को सिलेक्ट कर लें। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी विड्थ और हाइट। अगर इसकी विड्थ को ज़्यादा करना चाहते हैं और अगर इसके हाइट को ज़्यादा करना चाहते हैं तो आप यहाँ से कर सकते हैं। उसकी हाइट को कम ज़्यादा या उसकी विड्थ को कम ज़्यादा आप यहाँ से कर सकते हैं। हमने इसके विड्थ को यहाँ पे चेंज किया और इसके हाइट को भी हमने यहाँ पे चेंज किया। जितनी विड्थ आपको चाहिए, जितनी विड्थ बढ़ानी बढ़ानी है, जितनी हाइट बढ़ानी है, आप यहाँ से बढ़ा सकते हैं। उसके बाद ओके के बटन पे क्लिक करेंगे। फिर से उसके चेंजेस को देखने के लिए फाइल मेन्यू पे क्लिक करेंगे और पेज प्रीव्यू पे क्लिक करेंगे। अभी आप देख सकते हैं ज़्यादा चेंजेस नहीं हुआ क्योंकि हमने साइज को ज़्यादा नहीं बढ़ाया था। फिर से क्लोज प्रीव्यू पे क्लिक करें।
फॉर्मेट मेन्यू को सिलेक्ट करें, वहाँ पे क्लिक करें, पेज को सिलेक्ट करें, वहाँ पे क्लिक करें। अगला ऑप्शन ओरिएंटेशन का आ रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं पोर्ट्रेट और लैंडस्केप दो टाइप दिए गए हैं। अगर अपने पेपर को लैंडस्केप मोड में करना चाहते हैं, लैंडस्केप ऑप्शन को सिलेक्ट करें और फिर ओके पे क्लिक कर दें। जैसे ही ओके पे क्लिक करेंगे, जो आपका पेपर का फॉर्मेट है वो लैंडस्केप मोड में आ जाएगा, लैंडस्केप स्टाइल में आ जाएगा। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। इसको देखने के लिए आपको पेज प्रीव्यू पे क्लिक करना होगा। तो अभी आप देख सकते हैं जो आपका पेपर का फॉर्मेट है वो लैंडस्केप स्टाइल में आ गया, जिसकी विड्थ ज़्यादा है और हाइट कम है। जब आप प्रिंट आउट करेंगे तब आपको ये चेंजेस दिखाई देगा। फिर से फॉर्मेट मेन्यू पे क्लिक करें, ओरिएंटेशन में पोर्ट्रेट ऑप्शन को सिलेक्ट कर लें। पोर्ट्रेट में आप देख सकते हैं जो इसकी स्टाइल होगी उसकी हाइट ज़्यादा होगी और विड्थ कम होगी। चेंजेस देखने के लिए आप सभी को फिर से फाइल मेन्यू पे क्लिक करना होगा। हमने यहाँ पे फाइल मेन्यू पे क्लिक किया और पेज प्रीव्यू पे क्लिक करेंगे। जब पेज प्रीव्यू पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं जो हमारा पेपर का फॉर्मेट है, जो पेज है वो पोर्ट्रेट ऑप्शन में आ गया, जिसकी हाइट ज़्यादा है और विड्थ कम है। फिर से क्लोज प्रीव्यू कर दें। अगर आप मार्जिन देना चाहते हैं तो आप यहाँ से मार्जिन भी दे सकते हैं। पेज पे क्लिक करें, नीचे ऑप्शन दिया हुआ है मार्जिन का। अगर लेफ्ट मार्जिन देना चाहते हैं तो आप यहाँ से लेफ्ट मार्जिन को सिलेक्ट करें। लेफ्ट मार्जिन को आप जितना मार्जिन देना चाहते हैं वो यहाँ से आप बढ़ा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। जैसे हमने यहाँ पे लेफ्ट मार्जिन दिया और फिर ओके पे क्लिक कर दिया। तभी आप देख सकते हैं यहाँ पे कोई चेंजेस नहीं हुआ है, लेकिन जब आप प्रिंट आउट देंगे तो जो जो भी आपने मार्जिन दिया है वो आपको मार्जिन दिखाई देगा। उसको देखने के लिए फाइल मेन्यू पे क्लिक करें और पेज प्रीव्यू पे क्लिक कर दें। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं लेफ्ट साइड में यहाँ पे गैप आ गया, यहाँ पे मार्जिन आ गया है। जो हमने टेक्स्ट लिखा हुआ है इसके बीच में आप देख सकते हैं काफी ज्यादा डिस्टेंस है। फिर से क्लोज प्रीव्यू कर दें। अगर आप राइट साइड से मार्जिन देना चाहते हैं, फॉर्मेट मेन्यू पे क्लिक करें, पेज को ऑप्शन को सेलेक्ट करें। अगर आपको राइट साइड से मार्जिन देना है तो आप मार्जिन कम या ज़्यादा करना चाहते हैं तो आप यहाँ से कर सकते हैं। यहाँ पे दो बटन दिए हुए हैं, ऊपर वाले बटन से उसके मार्जिन को ज़्यादा कर सकते हैं और नीचे वाले बटन से उसके मार्जिन को कम कर सकते हैं। फिर ओके पे क्लिक कर दें।
मार्जिन को चेक करने के लिए जो चेंजेस किया है आपने उसे देखने के लिए फाइल मेन्यू पे क्लिक करें और पेज प्रीव्यू पे क्लिक कर दें। तो आप देख सकते हैं कि राइट साइड से भी अब मार्जिन आ गया है, वहाँ से भी आप देख सकते हैं, वहाँ से भी काफ़ी स्पेस आ गया है। जब आप इस पेज को प्रिंट आउट देंगे तो आपको ये मार्जिन दिखाई देगा। फिर से क्लोज प्रीव्यू करें, फॉर्मेट मेन्यू पे क्लिक करें, पेज को ऑप्शन को सेलेक्ट कर लें। अगर आप ऊपर से टॉप से मार्जिन देना चाहते हैं तो यहाँ से टॉप पे मार्जिन दे सकते हैं। अगर बॉटम से मार्जिन देना चाहते हैं तो आप यहाँ बॉटम से भी मार्जिन दे सकते हैं। तो इस प्रकार से आप पेज की ऑप्शन से पेज के फॉर्मेट को चेंज कर सकते हैं, उसमें उसमें मार्जिन दे सकते हैं, उसके ओरिएंटेशन को भी चेंज कर सकते हैं। इस प्रकार से आप पेज का उपयोग कर सकते हैं। आइए वीडियो की मदद से पेज पे बॉर्डर और पेज का बैकग्राउंड कलर चेंज करना सीखें। सबसे पहले फॉर्मेट मेन्यू पे क्लिक करें और पेज पे क्लिक कर दें। हमें बॉर्डर लगाना है तो बॉर्डर ऑप्शन को सिलेक्ट कर लें। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, जैसे ही बॉर्डर पे क्लिक करेंगे उसके ऑप्शंस यहाँ पे आ गए हैं। यहाँ पे बॉर्डर के टाइप दिए हुए हैं, नो बॉर्डर, ऑल बॉर्डर, अलग अलग टाइप दिए हुए हैं। इनमें से किसी एक को सिलेक्ट कर लें। जैसे हमें ऑल बॉर्डर पे, जैसे हमने ऑल बॉर्डर को सिलेक्ट किया तो आप देख सकते हैं पेज के चारों तरफ बॉर्डर आ जाएगा। ये लाइन के टाइप दिए हुए हैं, इनमें से आप लाइन की कैसा लाइन चाहते हैं उस लाइन को आप सिलेक्ट कर लें। यहाँ पे अलग अलग प्रकार के फॉर्मेट दिए हुए हैं लाइन के। अगर आपको लाइन का कलर चेंज करना है तो आप यहाँ से कलर को चेंज कर सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहे हैं। यहाँ से हमने कलर को सेलेक्ट किया। ये शैडो स्टाइल दिया हुआ है, अगर आप शैडो चा, लगाना चाहते हैं बॉर्डर का तो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। किसी भी एक शैडो टाइप को सिलेक्ट कर लें। यहाँ पर हमने एक शैडो टाइप को सिलेक्ट किया। ये शैडो डिस्टेंस है कि कितनी दूर पर शैडो होनी चाहिए, वो आप इसकी डिस्टेंस को यहाँ से मैनेज कर सकते हैं। शैडो को अगर कलर देना चाहते हैं तो आप यहाँ से कलर दे सकते हैं। किसी भी कलर को सिलेक्ट कर लें।
फिर ओके पे क्लिक कर दें। तो अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे कोई बॉर्डर दिखाई नहीं दे रहा है। इसको देखने के लिए आपको पेज प्रीव्यू करना होगा। उसके लिए आप फाइल मेन्यू पे क्लिक करें और पेज प्रीव्यू पे क्लिक कर दें। जैसे ही पेज प्रीव्यू पे क्लिक करेंगे, जो आपने बॉर्डर लगाया था वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। जो डेटा आपने टाइप किया था उसके ऊपर यहाँ पे बॉर्डर आ गया और उसका शैडो भी आ गया। फिर यहाँ से क्लोज प्रीव्यू कर दें। जब आप प्रिंट आउट लेंगे तब ये आपको बॉर्डर दिखाई देगा। फिर से फॉर्मेट मेन्यू पे क्लिक करें क्योंकि हमें क्योंकि अब हमें इसका बैकग्राउंड कलर चेंज करना है। फॉर्मेट मेन्यू पे क्लिक करने के बाद पेज को ऑप्शन को सिलेक्ट किया, एक बॉक्स आ गया। बैकग्राउंड पे हमने क्लिक किया तो आप देख सकते हैं कलर बॉक्स यहाँ पे आ गया। जैसा कलर आपको चाहिए, जैसा पे जैसा आपको पेज पे कलर चाहिए उस कलर को सिलेक्ट करें। अगर ग्राफिक्स लगाना चाहते हैं तो आप यहाँ से ग्राफिक्स को भी या इमेज को भी लगा सकते हैं, लेकिन अभी हमें यहाँ लेकिन अभी हमने यहाँ पे कलर को सिलेक्ट किया है, कलर लगाना है इसलिए हमने कलर को सिलेक्ट किया, फिर ओके पे क्लिक कर दिया। तो अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे पेज बैकग्राउंड आपको चेंज नहीं दिखाई दे रहा होगा, क्योंकि अभी इसको देखने के लिए आपको फाइल मेन्यू पे क्लिक करना है और पेज प्रीव्यू पे क्लिक करेंगे। तो अब आप देख सकते हैं जो आपने टाइप किया था उसका बैकग्राउंड चेंज हो गया, उस टेबल का बैकग्राउंड चेंज हो गया। फिर क्लोज प्रीव्यू कर दें। जब आप प्रिंट आउट लेंगे तभी आपको ये बैकग्राउंड कलर चेंज दिखाई देगा। इस प्रकार से आप बॉर्डर और पेज बैकग्राउंड का उपयोग कर सकते हैं। आइए वीडियो की मदद से हेडर और फुटर का उपयोग करना सीखें। सबसे पहले फॉर्मेट मेन्यू पे क्लिक करें, एक बॉक्स आ जाएगा। फिर पेज को ऑप्शन को सिलेक्ट करें। पेज को ऑप्शन को सिलेक्ट करने पे एक डायलॉग बॉक्स आएगा। फिर हेडर ऑप्शन को सिलेक्ट कर लें। हेडर ऑप्शन को सिलेक्ट करते ही हेडर को ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं हेडर ऑन, उसको आपको सिलेक्ट करना है। वो बाय डिफ़ॉल्ट पहले से ही सिलेक्ट होगा। अगर सिलेक्ट नहीं है तो उसको सिलेक्ट कर लेंगे। फिर एडिट में, फिर एडिट के ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। जैसे ही एडिट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हेडर टेक्स्ट आ जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पे हेडर बॉक्स है, तीन हेडर बॉक्स हैं, लेफ्ट एरिया, सेंटर एरिया और राइट एरिया। तो आप इन तीनों एरिया में हेडर टेक्स्ट टाइप कर सकते हैं। जैसे आप देख सकते हैं लेफ्ट एरिया में हमने यहाँ पे स्प्रेडशीट लिखा। आप चाहें तो कुछ भी टाइप कर सकते हैं, जो आपको हेडर टेक्स्ट देना है, जो आप हेडिंग देना चाहते हैं आप वो लिख सकते हैं। हमने यहाँ पे सेंटर एरिया में Computer Shiksha लिखा, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। अगर आप सेंटर एरिया में कोई दूसरी हेडिंग देना चाहते हैं, कोई दूसरा हेडर देना चाहते हैं तो आप दे सकते हैं। हमने राइट एरिया में यहाँ पे क्लास टाइप किया, class seven, class seven type, class seven चल रही है इसलिए हमने यहाँ पे क्लास ७ टाइप किया। ओके पे क्लिक किया, फिर से यहाँ पे दूसरे ओके पे क्लिक करेंगे तो अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे कोई हेडर नहीं आया, आपको किसी प्रकार का कोई हेडर यहाँ पे दिखाई नहीं दे रहा होगा। इसको देखने के लिए हमें पेज प्रीव्यू करना होगा। पेज प्रीव्यू पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं पेज के ऊपर स्प्रेडशीट, Computer Shiksha, क्लास ७ पेज के टॉप पे दिखाई दे रहा है। जब आप इस पेज का प्रिंट आउट लेंगे तो प्रिंट आउट पे भी हेडर दिखाई देगा। अगर आप फुटर लगाना चाहते हैं, फॉर्मेट मेन्यू पे क्लिक करें, पेज को सेलेक्ट करें और फुटर ऑप्शन को सिलेक्ट कर लें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर आप भी देख सकते हैं फुटर ऑन, उस पर क्लिक है अभी। अगर क्लिक नहीं है तो उसको सेलेक्ट कर लें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। फिर अपने पॉइंटर को एडिट मेन्यू पे लेके आए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फुटर बॉक्स आ गया है, फुटर टेक्स्ट आ गया है। यहाँ पे भी तीन बॉक्स आया है, लेफ्ट एरिया, सेंटर एरिया और राइट एरिया। आप इन तीनों में कोई भी टेक्स्ट को टाइप कर सकते हैं, कोई भी टेक्स्ट लिख सकते हैं। जैसे हमने लेफ्ट एरिया में यहाँ पे हम डेट टाइप कर रहे हैं, हमें डेट लगाना है इसलिए हमने यहाँ पे डेट लिखा। सेंटर में हमने यहाँ पे पेज नंबर दे दिया। आप चाहें तो कुछ भी दे सकते हैं, जो भी आपको फुटर टेक्स्ट लगाना है। जरूरी नहीं जो वीडियो में दिखाई दे रहा है आप वही वही टेक्स्ट लिखें। हमने राइट में टाइम लिख दिया। आप चाहें तो कुछ भी लिख सकते हैं, क्लास नेम लिख सकते हैं, स्कूल का नेम लिख सकते हैं, कुछ भी आप टाइप कर सकते हैं। ये पहले से ही डिफाइन किया गया पेज नंबर, फुटर टेक्स्ट दिया हुआ है। अगर आप चाहते हैं तो यहाँ से चेंज कर सकते हैं उसके फॉर्मेट को। ओके पे क्लिक करें, फिर ओके पे क्लिक कर दें। तो अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे कोई भी फुटर टेक्स्ट दिखाई नहीं दे रहा है। इसको देखने के लिए पेज प्रीव्यू करना होगा, तो फाइल मेन्यू पे क्लिक करें और पेज प्रीव्यू पे क्लिक करें। जैसे ही पेज प्रीव्यू पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो फुटर टेक्स्ट आपने दिया था वो यहाँ पे आ जाएगा। जब आप प्रिंट आउट करेंगे, प्रिंट आउट लेंगे तो ये फुटर टेक्स्ट आपको दिखाई देगा। इस प्रकार से आप हेडर और फुटर का उपयोग कर सकते हैं।
आइए अब प्रिंट रेंज ऑप्शन के बारे में सीखते हैं। प्रिंट रेंज ऑप्शन की मदद से आप डेटा को सेलेक्ट करके उसे एक रेंज दे सकते हैं, जिससे आप अपनी उस सीट को प्रिंट करेंगे तब वह सिर्फ उसी रेंज तक आपकी सीट वहीं तक प्रिंट होगी। आइए अब वीडियो की मदद से प्रिंट रेंज ऑप्शन के बारे में सीखें। आइए वीडियो की मदद से प्रिंट रेंज के बारे में सीखें। प्रिंट रेंज की मदद से जहां तक आप सिलेक्ट करेंगे आप वहीं तक ही प्रिंट दे सकते हैं। सबसे पहले फॉर्मेट मेन्यू पे क्लिक करें और प्रिंट रेंज पे क्लिक कर दें। यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे कि ऑप्शन आ गया डिफाइन। डिफाइन से आप सेलेक्ट करेंगे कि आपको प्रिंट कहाँ तक देनी है। यहाँ पर अलग अलग ऑप्शन दे रखा है, डिफाइन, ऐड, रिमूव और एडिट। तो हमने यहाँ पे डिफाइन पे क्लिक किया तो आप देख सकते हैं यहाँ पे लाइन आ गया है। अब हम इसको सेलेक्ट कर लेंगे। जहां तक आपको सेलेक्ट करना है वहां तक सेलेक्ट कर लें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। प्रिंट रेंज पे क्लिक किया हमने और डिफाइन पे हमने क्लिक कर दिया। हमने दो कॉलम को सेलेक्ट किया है यहाँ पे। फिर से प्रिंट रेंज पे क्लिक करें। ऐड से आप दोबारा से आप सेलेक्ट कर सकते हैं, जहां तक आपको डिफाइन रेंज देना है आप वहां तक दे सकते हैं। इस बार हमने इस पूरे टेबल को सेलेक्ट कर लिया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। हमने यहाँ तक सेलेक्ट कर लिया। प्रिंट रेंज पे क्लिक करेंगे, डिफाइन, जहां तक हमने सेलेक्ट किया था आप देख सकते हैं वहां तक एक बॉक्स आ गया है। आपको हल्की हल्की सी लाइन दिखाई दे रहा होगा। जब आप प्रिंट करेंगे, जब आप इसका प्रिंट आउट लेंगे तो आपको यहीं तक प्रिंट आउट आएगा, यहीं तक प्रिंट आएगा। अगला ऑप्शन रिमूव का आता है। रिमूव से आपने जहां तक रेंज दिया था, जो डिफाइन किया था, उसे आप इसे हटा सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहे हैं। फिर से फॉर्मेट मेन्यू पे क्लिक करें, प्रिंट रेंज पे क्लिक करें एडिट पे क्लिक कर दें। एडिट से आप प्रिंट रेंज जहाँ तक आप सेलेक्ट करना चाहते हैं, जैसे कि आपको वीडियो वीडियो में दिखाई दे रहा है इंटायर सीट, यूजर डिफाइंड या सिलेक्शन। अगर पूरी सीट को आप सेलेक्ट करना चाहते हैं तो पूरी इंटायर सीट पे क्लिक कर सकते हैं। रो को सिलेक्ट करना चाहते हैं तो यहाँ से रो को सिलेक्ट कर सकते हैं जहाँ तक आपको सिलेक्ट करना है। अगर कॉलम को सिलेक्ट करना चाहते हैं तो आपको कॉलम को सिलेक्ट कर, कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आप प्रिंट रेंज का उपयोग कर सकते हैं। प्रिंट रेंज को जहाँ तक आपको सेलेक्ट करना है, जहाँ तक आपको प्रिंट आउट देनी है, आप उतने डेटा को सिलेक्ट कर सकते हैं, उतने डेटा को आप डिफाइन कर सकते हैं। जब आप प्रिंट आउट लेंगे तो वहीं तक वो प्रिंट आउट आएगा। तो इस प्रकार से आप प्रिंट रेंज का उपयोग कर सकते हैं। आइए अब ऑटो फॉर्मेट के बारे में सीखते हैं। ऑटो फॉर्मेट की मदद से आप अपने बनाई गई टेबल पर आप कुछ स्टाइल लगा सकते हैं। ये स्टाइल पहले से ही ऑटो फॉर्मेट में होती हैं, जिन्हें आप अलग-अलग अपने टेबल पे लगा सकते हैं। आइए अब वीडियो की मदद से ऑटो फॉर्मेट का उपयोग करना सीखें। आइए वीडियो की मदद से ऑटो फॉर्मेट ऑप्शन के बारे में सीखें। ऑटो फॉर्मेट की मदद से आप टेबल के डिज़ाइन को चेंज कर सकते हैं, उसके स्टाइल को चेंज कर सकते हैं। सबसे पहले आप देख सकते हैं हमने यहाँ पे सिलेक्ट किया। सिलेक्ट करने के बाद फॉर्मेट मेन्यू पे क्लिक करेंगे, बॉक्स आ जाएगा। फिर ऑटो फॉर्मेट पे क्लिक करेंगे। जब आप देख सकते हैं कि ऑटो फॉर्मेट यहाँ पे अभी हाईलाइट हो रहा है। फिर हमने जो सेलेक्ट किया था उसे अनसेलेक्ट कर देंगे। अनसेलेक्ट करने के बाद आप देख सकते हैं ऑटो फॉर्मेट का ऑप्शन हाईलाइट नहीं हो रहा है। ये हाईलाइट तभी होगा जब आप किसी सेल, जब आप टेबल को सेलेक्ट करेंगे। तो हमने यहाँ पे सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद अपने पॉइंटर को फॉर्मेट मेन्यू पे लेके गए, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। फिर ऑटो फॉर्मेट पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही ऑटो फॉर्मेट पे क्लिक करेंगे एक बॉक्स आ जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं फॉर्मेट के अंदर बहुत सारे अलग-अलग प्रकार के फॉर्मेट दिए हुए हैं। ये अलग-अलग प्रकार के टेबल की डिजाइन है। आप इसको यहाँ से, आप यहाँ इनमें से कोई से भी डिजाइन को सिलेक्ट कर सकते हैं जो आपको पसंद है। यहाँ पे जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं बहुत सारे ऑप्शंस दिए हुए हैं। किसी भी एक ऑप्शन को सिलेक्ट कर लें और फिर ओके पे क्लिक कर दें। वह स्टाइल, वह डिज़ाइन आपके सीट पे आ जाएगा, आपके टेबल पर आ जाएगा जहाँ तक आपने सेलेक्ट किया है। अगर इसको आप चेंज करना चाहते हैं, इसके स्टाइल को चेंज करना चाहते हैं, फॉर्मेट को चेंज करना चाहते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है, पहले टेबल को सिलेक्ट करें जहाँ तक आपने टाइप किया है, फिर फॉर्मेट पे क्लिक करें, अपने पॉइंटर को ऑटो फॉर्मेट पे लेके आए। फॉर्मेट ऑप्शन में से किसी को भी आप सेलेक्ट कर लें, जैसे हमने यहाँ पे डिफ़ॉल्ट को सिलेक्ट किया।
तो इस प्रकार से यहाँ पे इसका डिजाइन आ गया। अगर फिर से चेंज करना चाहते हैं आप, फिर से ऑटो फॉर्मेट पे क्लिक करके कोई भी डिजाइन को सिलेक्ट करें, उसे सिलेक्ट करके ओके पे क्लिक कर दें। तो इस प्रकार से आप टेबल के डिजाइन को या उसके फॉर्मेट को चेंज कर सकते हैं, उसके स्टाइल को चेंज कर सकते हैं। अगला ऑप्शन कंडीशनल फॉर्मेटिंग का है। जैसे कि नाम से ही पता लग रहा है, कंडीशनल फॉर्मेटिंग की मदद से आप कुछ कंडीशन लगा के फॉर्मेटिंग कर सकते हैं। आइए अब वीडियो की मदद से कंडीशनल फॉर्मेटिंग का उपयोग करना सीखें। आइए वीडियो की मदद से कंडीशनल फॉर्मेटिंग का उपयोग करना सीखें। कंडीशनल फॉर्मेटिंग की मदद से आप किसी भी रो या कॉलम में कोई भी कंडीशन लगा के उसको उस पर फॉर्मेटिंग कर सकते हैं। सबसे पहले कंडीशन फॉर्मेटिंग लगाने के लिए अपने पॉइंटर को फॉर्मेट मेन्यू पे लेके जाना है। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है, फॉर्मेट मेन्यू पे लेके जाएंगे, फिर कंडीशनल फॉर्मेटिंग को सिलेक्ट करेंगे। आप लोगों को ये ध्यान में रखना है कि जहाँ पे भी आप कंडीशनल फॉर्मेटिंग लगाना चाहते हैं, सबसे पहले उस रो या उस कॉलम को सिलेक्ट कर लें। हमने यहाँ पे कोई भी रो या कोई भी कॉलम को सिलेक्ट नहीं किया है, इसीलिए सबसे पहले हम सिलेक्ट करेंगे। तो इसे पहले हम कैंसिल करते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं वीडियो में हमने सेकंड रो को यहाँ पे सिलेक्ट किया। सिलेक्ट करने के बाद अपने पॉइंटर को फॉर्मेट मेन्यू पे लेके जाना है, फिर कंडीशनल फॉर्मेटिंग पे क्लिक करेंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कंडीशनल फॉर्मेटिंग का एक बॉक्स आ गया है। यहाँ पे कंडीशन दिया हुआ है, जो सेल की वैल्यू है आप उस पर कंडीशन लगा सकते हैं। तो हमने यहाँ पे सेल की वैल्यू पे कंडीशन लगाया है, जो वैल्यू है इज ग्रेटर देन 150, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। अब हमें इसके स्टाइल को चेंज करना है, उसमें फॉर्मेटिंग करना है। तो सबसे पहले सेल टाइप में क्लिक करेंगे, वहाँ पे कोई भी फॉर्मेटिंग को चेंज कर लें। इसके ऊपर फॉन्ट के ऊपर कोई आप ऑप्शन, फॉन्ट का कलर चेंज करना चाहते हैं या उसकी स्टाइल को चेंज करना चाहते हैं तो आप यहाँ से कर सकते हैं। फॉन्ट इफेक्ट, अगर उस पर बॉर्डर लगाना चाहते हैं तो बॉर्डर लगा सकते हैं। अगर उसके बैकग्राउंड को चेंज करना चाहते हैं तो बैकग्राउंड को चेंज कर सकते हैं। तो अलग-अलग प्रकार की फॉर्मेटिंग है, वो आप यहाँ पे न्यू स्टाइल से कर सकते हैं। फिर ओके पे क्लिक करें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं हमने फॉर्मेटिंग लगाया था, 150 हमने यहाँ पे जो कंडीशन दिया था, जो सेल की वैल्यू है, अगर ग्रेटर देन 150 से ज़्यादा है तो उसे अलग फॉर्मेटिंग में करके दिखाएँ, उसे अलग शो करके दिखाएँ, जो हमने फॉर्मेटिंग दिया है। तो यहाँ पे आप वीडियो में देख सकते हैं 150 से ज़्यादा यहाँ पे 158 है। तो इसे रेड करके जो हमने फॉर्मेटिंग दिया था, उस फॉर्मेटिंग में से शो कर रहा है। इसी प्रकार से हम दूसरे सेल को सिलेक्ट करेंगे, दूसरे रो को सिलेक्ट करेंगे, कंडीशनल फॉर्मेटिंग पे जाएँगे। अब फिर से यहाँ पे देख सकते हैं सेल वैल्यू में अगर फिर कोई भी कंडीशन देना चाहते हैं तो कंडीशन दें। जैसे हमने यहाँ पे लेस देन का कंडीशन दिया, हमने यहाँ पे कंडीशन दिया लेस देन 90। फिर न्यू स्टाइल पे क्लिक करेंगे, उसके बाद फॉर्मेटिंग लगाना है तो आप यहाँ से कोई भी फॉर्मेटिंग लगा लें। कलर चेंज करना है तो कलर चेंज कर लें, अलाइनमेंट चेंज करना है तो अलाइनमेंट चेंज कर लें, बॉर्डर चेंज करना है तो बॉर्डर चेंज कर सकते हैं। हमने इसका कलर को सिलेक्ट किया, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। हमने इसकी टाइप को भी चेंज किया और इसके साइज को हमने यहाँ पे ज़्यादा कर दिया, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। फिर ओके पे क्लिक करेंगे और यहाँ से ओके पे क्लिक कर देंगे। तो आप वीडियो में देख सकते हैं जिसकी वैल्यू 90 से कम है तो इसे हाईलाइट करके दिखा रहा है यहाँ पे। आप देख सकते हैं 70 की वैल्यू 90 से कम है तो इसे इसके ऊपर फॉर्मेटिंग आ गया। तो इस प्रकार से आप कंडीशनल फॉर्मेटिंग का उपयोग कर सकते हैं। अब आप पिछली क्लास के फॉर्मूलों का रिवीजन करेंगे। सबसे पहले आप इस फॉर्मूला की मदद से पास और फेल कंडीशन लगा के दिखाएँ। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से सीखें। आइए वीडियो की मदद से इस फॉर्मूला का उपयोग करना सीखें। सबसे पहले जहाँ पे रिजल्ट लिखा हुआ है आप वीडियो में देख सकते हैं, हम यहाँ पे इस फॉर्मूला का उपयोग करना है। सबसे पहले हमने यहाँ पे इक्वल टू लिखा, फिर इफ लिखा, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। आप सभी को पता है एक इफ कंडीशनल फॉर्मूला होता है। अभी यहाँ पे हमें टेस्ट वैल्यू देना है, तो हमने यहाँ पे एक वैल्यू को सिलेक्ट किया। अब हम इस पे कंडीशन लगाएँगे, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। हमने यहाँ पे कंडीशन लगाया D two is greater than one sixty.
फिर हमने यहाँ पे इसको कमेंट में हमने दिया सेलेक्ट। अगर D2 की वैल्यू 160 से ज़्यादा है तो कमेंट जो रिजल्ट आना चाहिए वो सेलेक्ट का आना चाहिए, नहीं तो रिजेक्ट का आना चाहिए। हमने यहाँ पे ये कंडीशन दे दिया। फिर ब्रैकेट को हम क्लोज करेंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। हमने यहाँ पे ब्रैकेट को क्लोज किया और एंटर बटन को प्रेस कर दिया। जैसे हमने एंटर बटन को प्रेस किया तो आप देख सकते हैं यहाँ पे रिजेक्ट लिखा हुआ आया है, क्योंकि हमने यहाँ पे कंडीशन दिया हुआ था जो सेल हमारा D2 है, जिस जहाँ पे 158 लिखा हुआ है, हमने यहाँ पे कंडीशन दिया है ये सेल 160 से ज़्यादा हो तो तभी यहाँ पे सेलेक्ट शो हो, अदरवाइज यहाँ पे रिजेक्ट लिखा हुआ हो, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। फिर हम यहाँ से ड्रैग करेंगे। ड्रैग करने के बाद जिस जिस सेल की वैल्यू 160 से ज़्यादा है वहाँ पे सेलेक्ट आ जाएगा और बाकी में जिसकी वैल्यू 160 से कम है वहाँ पे रिजेक्ट आ जाएगा। तो इस प्रकार से आप इफ फॉर्मूला का उपयोग कर सकते हैं। अब आप दूसरे कॉलम में एंड फॉर्मूला का प्रैक्टिस करें। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से सीखें। आइए वीडियो की मदद से एंड फॉर्मूला का उपयोग करना सीखें। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि एंड फॉर्मूले से हम दोनों स्टेटमेंट को चेक करते हैं। अगर दोनों स्टेटमेंट सही हो तो वहाँ पे रिजल्ट ट्रू आता है। अगर एक भी स्टेटमेंट उसमें गलत आ जाए तो रिजल्ट फॉल्स में आता है। सबसे पहले जहाँ पे एंड लिखना है वहाँ पे एंड लिखें। हमें फॉर्मूला लगाना है। एंड फॉर्मूला लगाने के लिए सबसे पहले इक्वल टू का सिंबल लगाएं, फिर एंड लिखें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। एंड लिखने के बाद हमने ब्रैकेट को स्टार्ट किया। अब हमें जो कंडीशन या जो लॉजिक वैल्यू देने हैं हम उसे यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। सबसे पहले हमने एक सेल को सेलेक्ट किया और यहाँ पे हमने कंडीशन दिया, हमने यहाँ पे स्टेटमेंट दिया B2 equal to Y। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं जो हमारा B2 cell है हमने उसको Y के इक्वल रखा और हम यहाँ पे फिर स्टेटमेंट देंगे। फिर दूसरे सेल को हम यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। दूसरे स्टेटमेंट में हमने यहाँ पे दिया C2 equal to Y। तो यहाँ पे हमने दो अलग अलग स्टेटमेंट दिया, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं।
और उसके बाद हम ब्रैकेट को क्लोज करेंगे। ब्रैकेट को क्लोज करने के बाद एंटर बटन को प्रेस करना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो रिजल्ट आया है वो फॉल्स आया है, क्योंकि हमने यहाँ पे स्टेटमेंट दिया जो बी टू सेल है वो वाई के इक्वल है। पहला स्टेटमेंट तो सही है, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। फिर हमने सेकंड स्टेटमेंट, जो दूसरा स्टेटमेंट दिया C two equal to Y, तो आप वीडियो में देख सकते हैं जो सी टू है वहां पे एन लिखा हुआ है, जो सेकंड स्टेटमेंट है वो गलत है, जिसकी वजह से यहाँ पे रिजल्ट फॉल्स आया। अब अगले सेल में हम फिर से लगाएंगे एंड का फॉर्मूला, वहां पर हमने इक्वल टू एंड टाइप किया, फिर से हमने बी थ्री सेल को सिलेक्ट किया, वहां पे हमने स्टेटमेंट दिया B three equal to Y. आप सभी को एक बात का ध्यान रखना है, जब भी आप कोई स्टेटमेंट लिखें, जब स्टेटमेंट लिखने के लिए आपको इन्वर्टेड कोमा के अंदर लिखना है। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, यहाँ पर हमने जो वाई लिखा है वो इन्वर्टेड कोमा के अंदर लिखा है। फिर उसके बाद हमने सेमी कॉलन का उपयोग किया, क्योंकि अगर दूसरी स्टेटमेंट देनी है तो आपको वहां पे सेमी कॉलन का उपयोग करना है। फिर जाके हमने यहाँ पे दूसरे सेल को सिलेक्ट किया, सी थ्री इक्वल टू, अभी आप देख सकते हैं हमें यहाँ स्टेटमेंट देना है, तो हमने यहाँ पे इन्वर्टेड कोमा के अंदर वाई लिखा, फिर इन्वर्टेड कोमा को क्लोज किया और ब्रैकेट को क्लोज किया, फिर एंटर बटन प्रेस किया, तो आप देख सकते हैं जो यहाँ पे रिजल्ट आया वो ट्रू आया। ट्रू इसीलिए आया, आप देख सकते हैं जो हमारा बी थ्री सेल है वहां पे वाई लिखा हुआ है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है, और जो सी थ्री सेल है वहां पे भी वाई है। तो यहाँ स्टेटमेंट दोनों सही है, जिसकी वजह से रिजल्ट ट्रू आया। अगला ऑप्शन आप देखें, यहाँ पे दोनों सेल में एन एन लिखा हुआ है, दोनों स्टेटमेंट गलत है। जब हम इसे ड्रैग करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि फॉल्स लिखा हुआ है, और अगले वाले में देख सकते हैं यहाँ पे वाई वाई लिखा हुआ है, तो इसीलिए यहाँ पे ट्रू आया। तो इस प्रकार से आप एंड फॉर्मूला का उपयोग कर सकते हैं। अब आप और फॉर्मूला का प्रैक्टिस करें, अगर कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से सीखें। आइए वीडियो की मदद से और फॉर्मूला का उपयोग करना सीखें। सबसे पहले जहाँ पे और फॉर्मूला लगाना है हम वहाँ पे और टाइप करेंगे। वीडियो में जैसे आप देख सकते हैं, आप सभी जानते हैं और फॉर्मूला की मदद से हम स्टेटमेंट चेक करते हैं। अगर इसके अंदर एक भी स्टेटमेंट सही होता है तो उसे ट्रू शो करता है, जब दोनों स्टेटमेंट गलत हो तभी यहाँ पे फॉल्स दिखाता है।
ये डिफरेंस है एंड और और में, और के फॉर्मूले में। आप यहाँ पे देख सकते हैं, हमने सबसे पहले इक्वल टू टाइप किया, फिर और लिखा, ब्रैकेट को स्टार्ट किया, हमने सेल को सिलेक्ट कर लिया। जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं, हमने बी टू सेल को सिलेक्ट किया, फिर equal to B two equal to, अब हमें यहाँ पे स्टेटमेंट देना है। तो जैसे आप जानते हैं स्टेटमेंट देने के लिए इन्वर्टेड कॉमा के अंदर लिखते हैं, तो हमने यहाँ पे इन्वर्टेड कॉमा लिखा, उसके अंदर वाई, फिर इन्वर्टेड कॉमा को क्लोज। दूसरे स्टेटमेंट देने के लिए उसके बीच में गैप देने के लिए सेमी कॉलम का उपयोग करेंगे, तो हमने यहाँ पे सेमी कॉलन लगाया, दूसरे सेल को सिलेक्ट किया, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। फिर हमने यहाँ पे सी टू इक्वल टू, फिर से दूसरी स्टेटमेंट हमने दिया वाई, आप देख सकते हैं कि वाई इन्वर्टेड कोमा के अंदर लिखा हुआ है। फिर ब्रैकेट को क्लोज किया और एंटर बटन को प्रेस किया, तो आप यहाँ पे देख सकते हो जो रिजल्ट आया है वो ट्रू आया है, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हैं, जैसे कि आप जानते हैं कि और फॉर्मूला के अंदर दो में से अगर कोई एक भी स्टेटमेंट ट्रू हो तो उसे ट्रू दिखाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो सेल बी टू है उसके अंदर वाई जो मैच करता है, एन मैच नहीं करता, लेकिन एक स्टेटमेंट सही है जिसकी वजह से रिजल्ट ट्रू आ गया। अब यहाँ से हम ड्रैग करेंगे, इस सेल को सिलेक्ट करके यहाँ पे हमने इसे ड्रैग कर देंगे, जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं। अगला स्टेटमेंट में देख सकते हैं कि यहाँ पे वाई वाई लिखा है, दोनों स्टेटमेंट सही है, जिसकी वजह से यहाँ पे रिजल्ट ट्रू आ गया। नेक्स्ट रो में आप देखें यहाँ पे राउंड वन में नो है और राउंड टू में भी नो है। तो अब यहाँ पे देखते हैं रिजल्ट क्या आएगा। हमने सबसे पहले इक्वल टू लगाया, और को और को टाइप किया, हमने इसे सेलेक्ट किया, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, हमने इसको इक्वल टू वाई के रखा, B four equal to Y, जैसे आप देख सकते हैं ये इन्वर्टेड कोमा के अंदर लिखा गया है। फिर हमने यहाँ पे स्पेस देने के लिए, दूसरी स्टेटमेंट लेने के लिए हमने यहाँ पे सेमी कॉलन का उपयोग किया, C four equal to inverted comma के अंदर वाई, इन्वर्टेड कोमा क्लोज और ब्रैकेट को क्लोज करेंगे। फिर इसके बाद एंटर बटन को प्रेस करेंगे। जैसे ही एंटर बटन को प्रेस करेंगे तो आप रिजल्ट देख सकते हैं यहाँ पे फॉल्स आया। फॉल्स इसीलिए आया कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि दोनों स्टेटमेंट गलत है। यहाँ पे जो हमने यहाँ पे स्टेटमेंट दिया पहले B four equal to Y गलत है, यहाँ पे second statement C four equal to Y, दोनों स्टेटमेंट जो दोनों स्टेटमेंट है वो मैच नहीं करता, जिसकी वजह से रिजल्ट फॉल्स आया।
यहाँ से ड्रैग करें तो अब देख सकते हैं अगले वाले में दोनों स्टेटमेंट ट्रू है, जिसकी वजह से यहाँ पे रिजल्ट ट्रू आया। तो इस प्रकार से आप और फॉर्मूला का उपयोग कर सकते हैं। अब आप काउंट और काउंट ब्लैंक फॉर्मूला का प्रैक्टिस करें। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से सीखें। आइए वीडियो की मदद से काउंट फॉर्मूला का उपयोग करना सीखें। जैसे कि आप सभी जानते हैं, काउंट फॉर्मूला की मदद से हम सेल को काउंट कर सकते हैं। कितने सेल का हमने उपयोग किया है, हम उन सेल को काउंट कर सकते हैं। सबसे पहले जहाँ पे आपको काउंट का फॉर्मूला लगाना है वहाँ पे काउंट लिखें। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है, हमने एफ सेल में काउंट लिखेंगे। यहाँ पे हमने काउंट लिखा। अब हमें फॉर्मूला को अप्लाई करना है, फॉर्मूला लगाना है तो उसके नीचे वाले सेल में उसको सेलेक्ट करेंगे। जैसे कि आप सभी जानते हैं, कोई भी फॉर्मूला लगाने से पहले इक्वल टू का निशान लगाना होता है। हमने इक्वल टू निशान टाइप किया, फिर हमने यहाँ पे काउंट लिखा, ब्रैकेट को स्टार्ट किया हमने। अब उसके बाद हम वैल्यू को सिलेक्ट करेंगे, कहाँ तक हमें सेल को काउंट करना है। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है, हमने इस टेबल को सिलेक्ट कर लिया। सिलेक्ट करने के बाद ब्रैकेट को क्लोज करें और फिर एंटर बटन दबा दें। तो आप देख सकते हैं इसको टोटल काउंट करके यहाँ पे रिजल्ट आ गया, यहाँ पे 12 सेल, क्योंकि हमने जितने सेल का उपयोग किया इस टेबल बनाने में वो 12 सेल है। इस प्रकार से आप काउंट फॉर्मूला का उपयोग कर सकते हैं। काउंट फॉर्मूला की मदद से आप उन सभी सेल को काउंट कर सकते हैं जहाँ पे कुछ टाइप किया गया है, उसके अंदर कुछ कार्य किया गया है। आइए वीडियो की मदद से काउंट ब्लैंक फॉर्मूला का उपयोग करना सीखें। काउंट ब्लैंक फॉर्मूला की मदद से आप उन सेल को काउंट कर सकते हैं जिसके अंदर कुछ भी कार्य नहीं किया गया, जो जो सेल ब्लैंक है। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, हमने यहाँ पे काउंट ब्लैंक लिखा। अब हमें इस फॉर्मूला को अप्लाई करना है। सबसे पहले इक्वल टू निशान लगाएंगे, इक्वल टू निशान, इक्वल टू सिंबल को टाइप करेंगे। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। फिर हम यहाँ पे काउंट ब्लैंक लिखेंगे।
ब्रैकेट को स्टार्ट करना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि रेंज, रेंज लिखा हुआ है। जहाँ तक हमें काउंट करना है उस रेंज को हम सेलेक्ट कर लेंगे, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। हमने यहाँ तक रेंज दे दिया, यहाँ तक हमने सेलेक्ट कर दिया। अब इस सेल के अंदर जहाँ पे खाली सेल है, जहाँ पे ब्लैंक सेल है, रिजल्ट में उसको काउंट करके दिखा देगा। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, यहाँ पे टोटल थ्री रिजल्ट आया है, क्योंकि जो हमने सेलेक्ट किया था वहाँ पे टोटल तीन सेल खाली है। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है, ये तीनों सेल ब्लैंक था, जिसकी वजह से यहाँ पे तीन आ गया। तो आप ब्लैंक सेल की मदद से आप उस ब्लैंक सेल को काउंट कर सकते हैं। आज की क्लास यहीं पर समाप्त होती है। अब आप अपनी फाइल को सेव करें और अपने कंप्यूटर को शट डाउन करें। आज की क्लास में आपने फॉर्मेट ऑप्शन के कुछ ऑप्शन के बारे में सीखा, जैसे कि cell, row, column, sheet, page, print area, auto format, conditional formatting के बारे में सीखा और फिर आपने इफ, एंड और काउंट ब्लैंक के फॉर्मूलों की प्रैक्टिस की।